गुड इवनिंग हम लोग अब देखिए क्या है कि हम लोगों ने अभी कुछ जो पढ़ा है, वो सब एक ऐसे सिस्टमेटिक ढंग से अगर चलता रहा तो शायद हमारा बहुत सारा टॉपिक छूट जाएगा। बट हम लोगों को पूरा कवर करना है और ये जो बीस दिन का टारगेट था वो छोड़ करके अब हमारे पास मात्र पंद्रह दिन बचे हुए हैं एग्ज़ाम के लिए। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि ये पंद्रह दिन का एक सिस्टम बना रहा हूँ जिसमें हम लोग दो दो दिन हर सब्जेक्ट पे देंगे, ठीक है? यानी कि दो दिन हम लोग मैथमेटिक्स पे देंगे तो दो दिन हम लोग सीडीपी पे देंगे तो दो दिन हम लोग इंग्लिश पे देंगे और ऐसे ही दो दिन हम लोग जो है ईवीएस पे देंगे। यानी कि हम दो दो दिन जितने भी सब्जेक्ट हमारे पास पढ़ रहे हैं, ठीक है, सब पे दो दो दिन दे करके और पूरा मटेरियल ख़त्म करना है हम लोगों को किसी भी हालत में, ठीक है। तो देखो सिस्टम ये रहेगा कि इसमें दो दिन में ही हम पूरी चीज़ें कवर करने की कोशिश करेंगे और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लेक्चर होगा आपके लिए। इसकी कोई भी बात या कोई भी चीज़ आप इग्नोर नहीं करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये, ठीक है। तो इसमें क्या रहेगा कि मैं आज जैसे मैं स्टार्ट करने वाला हूँ मैथ का, ठीक है, तो मैथ में सारी चीज़ें मैं इंक्लूड कर लूँगा। तो मैथ का आज का लेक्चर एक हो जाएगा और एक कल का लेक्चर हो जाएगा और मैथ पूरी तरह से फिनिश हो जाएगी। और जो आपको मैंने पीडीएफ भेजे हैं वो आप जल्दी से पढ़ लीजिए ताकि ये क्लियर हो जाए। और ये जैसे दोनों लेक्चर क्लियर होंगे, जस्ट इस लेक्चर के फिनिश होने के बाद मैं आपको कुछ और पीडीएफ भेजूँगा और वो आपको किसी भी हालत में फिनिश करना होगा। मीन्स आपको ज़्यादा कुछ नहीं, मेरे दो लेक्चर या हो सकते हैं प्रोबेबली तीन लेक्चर हो सकते हैं, तो आपको दो या तीन लेक्चर होंगे प्लस जो मैं पीडीएफ भेजूँगा वो आपको किसी भी हालत में वो दो दिन में फिनिश करना होगा, ठीक है, मात्र दो दिन में। तो इस तरह करने से हम लोग दस दिन में ही कवर कर पाएंगे पूरा सिलेबस। उसके बाद बाकी के पाँच दिन हम लोगों को रिवीजन में करना है, रिवीजन में लगाना है और सारे टारगेट को समझना है, ठीक है। तो ज़्यादा बात ना करते हुए आज का मैटर स्टार्ट कर देते हैं। तो देखो आज का जो हम लोगों का टॉपिक है वो हम लोगों का आज का मैथ का है, ठीक। तो मैथ हमने बोल दिया कि दो दिन में कवर होने वाली है, तो मैथ आपकी दो दिन में दो लेक्चर में पूरी तरह कवर हो जाएगी। अब ये लेक्चर चाहे कितना बड़ा क्यों ना हो जाए, बट बात पूरी करेंगे हम लोग, ठीक है। तो देखिए मैथ का बेसिकली सिस्टम क्या है, आप जानते हो कि तीस मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है, जिसमें से पंद्रह आपका पीडागॉजी से आने वाला है, ठीक, और बाकी पंद्रह आपका जो है कुछ न्यूमेरिकल पार्ट होंगे, यानी जो जिसमें आपको पूरी असली मैथ लगानी ही पड़ती है, ठीक। तो पंद्रह ये होंगे। अब क्वेश्चन को डील कैसे करना है, तो ये पीडागाजी वाले जो होते हैं ये बहुत इजी होते हैं, बिल्कुल मज़ेदार होते हैं, और इसकी सारी बात मैं बता रहा हूँ कि कैसे आपको हैंडल करना है, क्या क्या चीज़ें करनी है। रही बात सेकंड पार्ट की, तो इसमें आप लोगों को ट्रिक अप्लाई करना है। बस ट्रिक अप्लाई कर देंगे आप तो ट्रिक अप्लाई करने से पंद्रह में से दस क्वेश्चन बड़े शौक से हो जाते हैं। तो हम लोगों का टारगेट ये होना चाहिए कि हम आसानी से पांचों सब्जेक्ट में बीस बीस क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, बस ज़्यादा नहीं दस दस छोड़ते हैं और बीस बीस करेंगे तो हम लोगों का हंड्रेड मार्क हो जाएगा, मीन्स हम लोग सेलेक्ट हो सकते हैं आसानी से। तो एक तरीका यही रहेगा। अब दो दिन का काम है तो दो दिन हम लोग मैथ्स पे पूरा देने जा रहे हैं, ठीक। तो स्टार्ट करता हूँ मैं मैथ की सारी बात लेकर के। और पहले हम मैथ्स को पूरी तरह समझते हैं। देखो मैथ का जो पहला पार्ट है, जो कि पीडागाजी वाला पार्ट है, ये पीडागाजी होती क्या है, पहले इसके डिटेल में जाने की ज़रूरत है हम लोगों को, ठीक। तो पीडागाजी का मतलब कि आप as a teacher, suppose that आप CTET आपका एग्ज़ाम क्यों करवाता है, क्योंकि वो चेक करना चाहता है कि आपके अंदर टीचिंग की या टीचर की कितनी क्वालिटी है। वो पीडागॉजी में ही पूछा जाता है और सबकी पीडागॉजी है साथ साथ, ठीक है, चाहे वो सीडीपी हो, चाहे वो आपका इंग्लिश पीडागॉजी हो, चाहे हिंदी पीडागॉजी हो, चाहे वो MATH PEDAGOGY हो, ये सब चीज़ें क्यों पीडागॉजी क्यों लगाई जा रही हैं इसके पीछे, क्योंकि कहीं ना कहीं आप चल के जब आप इसको क्वालिफाई करते हो, जब आपका CTET क्वालिफाई होगा तो आप टीचर बनोगे, और टीचर जब बनोगे तो आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई जो है सब्जेक्ट पढ़ाने को दिया जाएगा, चाहे वो सीडीपी हो सकता है, चाहे वो इंग्लिश हो सकता है, हिंदी हो सकता है या मैथ हो सकती है, ठीक है, ईवीएस हो सकता है। तो वो चेक करना चाहते हैं कि आपके अंदर वो कौन सी क्वालिटी है टीचर की, कौन सी वो क्वालिटी है टीचर की जो आप पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट दे सकते हो बच्चों को टीचर बनने के बाद। तो ये पीडागॉजी में यही चीज़ पूछी जाती है। मेरा मतलब पहले समझिए कि पीडागॉजी है क्या, ये शिक्षा शास्त्र होता क्या है, ठीक। तो ये शिक्षा शास्त्र जो है पीडागॉजी, ये क्यों है, मीन्स एज अ टीचर आपको आपके अंदर एक पॉजिटिव पॉइंट होना चाहिए। पहली बात तो आप ध्यान से सुनिए, जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है, किसके क्वेश्चन आपके सामने आएंगे तो आप क्या करोगे। अगर आपको मान लीजिए कोई क्वेश्चन ऐसा आया जो आपको बिल्कुल नहीं आ रहा है, चार ऑप्शन आपके पास सेट हैं, option A, option B, option C, option D, चारों ऑप्शन आपके जस्ट सामने हैं, और कोई क्वेश्चन आपके सामने आ गया जिसका आप इसको चारों ऑप्शन में आपको कुछ पता नहीं है, वो क्वेश्चन पता नहीं क्या हो सकता है। तो देखिए टीचर का मतलब है कि पॉजिटिव, आपको जो ऑप्शन दिए होंगे उसमें तीन ऑप्शन पक्का नेगेटिव वाले केस होंगे, यानी उसमें कुछ उल्टी सीधी बात कही होगी। तो जो उसमें आपको पॉजिटिव लगता हो, ठीक है, मान लो नेगेटिव में बात कही गई, एक नेगेटिव में बात कही गई और एक पॉजिटिव में बात कही गई, तो जो पॉजिटिव वाला केस होगा वही आप टिक करिएगा। और हमेशा आपको आंसर पॉजिटिव में ही देना है, चाहे आपको आंसर आ रहा हो या नहीं आ रहा हो, ठीक है। ये बात हम क्वेश्चन के थ्रू आपको पूरी तरह समझाएंगे, आप समझ जाओगे कि पीडागॉजी है क्या चीज़ और कैसे किसी किसी क्वेश्चन का आंसर आसानी से दिया जा सके। बाकी जो मैं पीडागॉजी मैंने अपने लेक्चर में आपको पढ़ाया है वो बिल्कुल रिवीजन होना चाहिए, और जो आपको पीडीएफ दिया गया है वो आपको एकदम फिनिश करना है जल्दी से, ठीक है। और पीडीएफ और एक और आएगा वो भी आपको फिनिश करना है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड जितने भी आपको पीडीएफ भेजे जाएँ सारे पीडीएफ बैठ करके आप फटाफट फिनिश करें, ये आपका काम होगा। और जो लेक्चर में जो मैं इंपॉर्टेंट बात स्टार लगा के बोलता रहता हूँ, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी कि आप उसको सीरियसली एग्ज़ाम में अप्लाई करने वाले हो। तो ये सारी बात होगी। देखो, और मैथ्स में जो हमारे पास जो पार्ट आने वाला है, जो आपको जिसमें आपको मैथ लगानी होगी, वो चैप्टर आप देख लो। बेसिकली हमें चैप्टर देखने की ज़रूरत नहीं है, मैं बताना क्या चाह रहा हूँ कि हम लोग जैसे यहाँ नंबर सिस्टम आ गया, तो नंबर सिस्टम में knowing our number, H C F L C M, whole number, negative number, fraction, ये सारी चीज़ आ गई। तो हमें इनको अलग अलग चैप्टर में अब नहीं पढ़ना है कि मैं अलग अलग आप, आपको एक चैप्टर पढ़ाऊँगा knowing our number, H C F L C M अलग से पढ़ाऊँगा, होल नंबर अलग से पढ़ाऊँगा, नहीं, ये सब बिल्कुल नहीं। इन सब चीज़ों को हम लोग को बिल्कुल इग्नोर कर देना है।
इन पे हम क्या करेंगे कि मैं पेपर उठाऊँगा और कुछ पेपर सॉल्व कराऊँगा, ठीक है। आपको मैक्सिमम पाँच या छः पेपर मैं सॉल्व करा दूँगा और उसी में मैं सारे ट्रिक्स, बस केवल हमें ट्रिक्स सीखनी है इसके लिए, ठीक है। और जो कुछ बातें इंपॉर्टेंट होंगी वो पहले ही लेक्चर में मैं क्लियर कर दिया करूँगा। अब अलजेब्रा जैसे आ गई, ये सारी चीज़ें हैं, रेशियो प्रोपोर्शन, बेसिक कॉन्सेप्ट, ये सब चीज़ें हमें नहीं पढ़नी है अलग से, इनको डिटेलिंग में नहीं जाना है हम लोगों को, ठीक है। बस बेसिकली मैं बताना चाह रहा हूँ कि इतनी भले मैथ्स है बट हम लोगों को इसके डिटेल में नहीं जाना है। हाँ, तो हम लोग क्या काम करेंगे, आज फिफ्टी परसेंट बात कर लेंगे पीडागॉजी की और आज ही फिफ्टी परसेंट बात कर लेंगे मैथ जो कि न्यूमेरिकल वाला पार्ट है, और कल फिफ्टी फिफ्टी और करके ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। तो देखो पहले हम पीडागाजी की बात करते हैं कि पीडागाजी के क्वेश्चन अगर आएंगे, MATH PEDAGOGY जो रहेगा, यानी कि जो स्टार्टिंग में पंद्रह क्वेश्चन आपका मैथ का आता है, उसको आप कैसे डील करोगे, बहुत ध्यान से सुनिएगा इस बात को। पहला नंबर तो जो आपको आ रहे हैं उसको करेक्टली टिक करिए, नो प्रॉब्लम, क्योंकि आपने पढ़ाई करी है तो ऐसा तो नहीं है कि कुछ बिल्कुल भी आपको ना आ रहा हो, ठीक है। लेकिन जो क्वेश्चन आपने पढ़ा, बाई चांस आपने कोई क्वेश्चन पढ़ा कि उसमें आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है, नो आइडिया, मतलब आपने क्वेश्चन देखा और देखते ही आपने समझ लिया कि ये तो समझ नहीं आ रहा है, तो आप उसको पढ़ करके पहले देखिए कि उसमें पॉजिटिव पॉइंट क्या है। चार ऑप्शन होंगे, मैंने पहले भी बोला है, ए बी सी डी चार ऑप्शन होंगे, उसमें जो पॉजिटिव पॉइंट हो आप उसको चूज कीजिए, वही आपका करेक्ट आंसर होगा। जैसे मैं आपको क्वेश्चन दिखा रहा हूँ, आप वहाँ से देख के समझिए मैं बताना क्या चाहता हूँ। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन देखिए आप, ये जस्ट ऊपर जो क्वेश्चन दे रखा है कि गणित सीखने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। अब ये गणित सीखने की बात कर रहा है तो इसमें चार ऑप्शन आपके सामने हैं। आमतौर पर लड़कियां गणित में कमज़ोर होती हैं, ठीक है। हर कोई गणित सीख सकता है, गणित केवल कठोर अभ्यास से ही सीखा जा सकता है, गणित सीखने के लिए एक एक कठिन विषय है। तो यानी कि आप यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको मान लो इसका आंसर नहीं आ रहा है कि गणित के बारे में यानी मैथ के बारे में बात कही गई है, कौन सी बात करेक्ट हो सकती है। तो जेन्युइनली आप लोग सब देखते हो तो जानते हो कि लड़कियाँ वीक होती हैं, तो कहते हो सकती ये भी सही हो सकता है, हर कोई गणित नहीं सीख सकता, ये तो आपको गलत ही लग रहा होगा। गणित केवल कठोर से सीखा जा सकता है, आपको ये लग रहा होगा। गणित सीखने के लिए कठिन विषय ये भी आपको लग रहा होगा। मीन्स अब ये चीज़ आपको प्रॉब्लम दे रहा है। तो मीन्स अब मैंने क्या बताया था जो आपको करने के लिए, पहले इसमें ढूंढिए कि कौन सा पॉजिटिव पॉइंट है, कौन सा नेगेटिव पॉइंट है। और आप एज अ टीचर पहली बात ध्यान रखिए कि टीचर एज अ टीचर आपको कोई भी ऑप्शन चूज़ करना है तो वो सब किस में होना चाहिए, पॉजिटिव में होना चाहिए। पॉजिटिव मतलब कि हाँ एक जेन्युइन बात होनी चाहिए, ठीक है, जो किसी के किसी के मतलब फेवर में नहीं जाना चाहिए, वो आप सब न्याय देना है आपको, उसको इस तरह से आंसर देना है। जैसे कि आमतौर पर लड़कियां गणित में कमज़ोर होती हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ये बिल्कुल गलत ऑप्शन है। बहुत सारी लड़कियां हैं जो इंजीनियरिंग करती हैं, ठीक है, तो ये हो गया, मतलब ये नेगेटिव पॉइंट था। यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट दिख रहा है आपको, लड़कियों को कमज़ोर बताया गया, नेगेटिव पॉइंट है। हर कोई गणित सीख सकता है, ये एक बहुत पॉजिटिव बात कही गई है कि हर कोई सीख सकता है। गणित केवल कठोर अभ्यास से ही सीखा जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है।
यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट है, केवल वर्ड, केवल वर्ड लग गया मीन्स नेगेटिव पॉइंट है। गणित सीखने के लिए एक कठिन विषय है, ऐसा नहीं है कि ये कठिन है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको तीन नेगेटिव पॉइंट मिले, एक पॉजिटिव पॉइंट मिला जो हर कोई सीख सकता है, तो यही इसका करेक्ट ऑप्शन है। मेरा कहने का सेंस ये रहा कि अगर आपको कोई क्वेश्चन दिखता है और उसमें आपको ऑप्शन क्लियर ना लगे तो आप उसमें पॉजिटिव पॉइंट ढूंढिए, आपका वही पॉजिटिव पॉइंट वाला करेक्ट आंसर होता है, ठीक है। तो एज अ टीचर आपको क्वेश्चन को पढ़ना होगा, समझना होगा उसके साथ। जैसे एक क्वेश्चन हम यहाँ देख के समझ सकते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे एक शिक्षक को गणित कक्षा में बच्चों के एक विषय सम, समूह को कैसे संभालना चाहिए। विषम लिखा हुआ है, विषम मतलब कि डिफरेंट टाइप के, बहुत सारे अलग अलग टाइप के स्टूडेंट हैं उसमें, तो उनको एक टीचर कैसे संभाल सकता है, मतलब कि कोई पढ़ने में ठीक है, कोई बेवकूफ़ है, कोई बहुत अच्छा है। तो ये एक टीचर को दे दिया गया क्लास को संभालने के लिए, मान लो आप ही को दे दिया गया तो आप कैसे संभालोगे क्लास, यानी आपको खुद एज अ टीचर बन करके इसको महसूस करना है, ठीक। तो क्या करोगे, पहला ऑप्शन दिया गया है एक ही कक्षा में सभी बच्चों को एक साथ समूहित करेंगे, ठीक है, सारे बच्चों को, या अलग-अलग क्षमताओं वाले बच्चों को एक साथ समूहित करेंगे, या फिर कम क्षमता वाले बच्चों को अनुसार कक्षा प्रश्न हल, मतलब उनको हल्का प्रश्न देंगे और जिनकी क्षमता ज़्यादा है उनको अच्छे प्रश्न देंगे, जटिल प्रश्न देंगे, या फिर एक ही क्षमता वाले बच्चों को एक साथ रख करके उनकी क्षमता के अनुसार प्रश्न देंगे। क्या ऑप्शन है इसमें आपके, आपके हिसाब से क्या करेक्ट लग रहा है? तो आपको लग रहा होगा कि इसमें नेगेटिव पॉइंट बहुत सारे हैं। नेगेटिव पॉइंट कौन सा लग रहा है? एक ही कक्षा में सभी बच्चों को एक साथ समूहित करेंगे, ये तो पॉसिबल नहीं है कि एक ही क्लास में आप क्लास नाइन्थ टेंथ ये सारे इकट्ठा कर दें। अलग-अलग क्षमताओं वाले बच्चों को क्या करेंगे, एक साथ इकट्ठा करेंगे, ठीक है। जान लो किसी की कैपेसिटी कम है, किसी की बेकार है, किसी की बहुत अच्छी है, सबको एक साथ बैठाएंगे आप और सबको एक, एक ही चीज़ पढ़ाएंगे, ठीक है, ताकि जो वीक बच्चा है वो भी सीख सके। तो ऑप्शन बी करेक्ट है एकदम, ठीक है, ये पॉजिटिव पॉइंट दे रहा है। बाकी ये गलत है। देखिए कम क्षमता वाले बच्चों को के अनुसार कक्षा में प्रश्न आप हल्का देंगे और जो ज़्यादा अच्छे हैं उनको कठिन क्वेश्चन देंगे, ये तो गलत बात है ना। एक ही क्षमता वाले बच्चों को एक साथ समूहित करेंगे, मतलब जिनकी कैपेसिटी बढ़िया है उनको आप एक साथ रखेंगे और जो बढ़िया नहीं है उनको एक साथ रखेंगे, तो ये भी गलत है, ठीक है। तो नेगेटिव पॉइंट को आपने हटा दिया, आपने पॉजिटिव पॉइंट पकड़ा, आपका बी ऑप्शन करेक्ट आया। तो यही सब कुछ चीज़ें हैं जो आपको क्या होगा कि मैथ्स में आपके जो पंद्रह क्वेश्चन हैं उसमें कम से कम आपके पाँच क्वेश्चन आपके माइंड से ही हो जाएंगे। पाँच क्वेश्चन बड़े शौक से अगर आपने बिल्कुल सोच समझ के पढ़ा और समझा कि इसको पॉजिटिव पॉइंट में इसका आंसर देना है, ठीक है, और आपको तुरंत टीचर बन जाना है उस क्वेश्चन के लिए, क्योंकि MATH PEDAGOGY हो, चाहे वो हिंदी पीडागॉजी हो, चाहे वो इंग्लिश पीडागॉजी हो, चाहे वो आपका ई वी एस हो, कोई भी पीडागॉजी हो, उसमें आपको तुरंत टीचर बन जाना है। तो उसका क्वेश्चन, जैसे MATH PEDAGOGY क्वेश्चन आपके सामने आया तो आप तुरंत मैथ का टीचर बन जाइए, आपको मैथ का टीचर बन जाना है तुरंत।
अगर हिंदी पीडागॉजी का क्वेश्चन सामने है तो आप हिंदी के टीचर तुरंत बन जाइए और आप बच्चों को अपने हिसाब से डील करिए कि आप परफेक्ट, आपको अपने माइंड से यानी किसी का नुकसान भी नहीं होना चाहिए, यानी कि किसी का लॉस नहीं होना चाहिए। एज अ टीचर आप क्या करेंगे कि सारे बच्चों का फ़ायदा हो या हर चीज़ आपको पॉजिटिव में, ठीक है, ये बात मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये बात आप ध्यान रखिएगा, एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बात मैं लास्ट में एक बार एग्ज़ाम से पहले फिर बताऊँगा, बट ये माइंड में अभी भी रखिए और लास्ट तक रखिए तो ज़्यादा ही बेटर है कि आपको क्वेश्चन पकड़ते ही आपको एज अ टीचर उसको जवाब देना है, ठीक। तो MATH PEDAGOGY का क्वेश्चन है, तो आपके चार पाँच क्वेश्चन तो ऐसे निकल जाने हैं, ठीक है, जो मैंने बताया कि आप पॉजिटिव पॉइंट ढूंढ करके उसका आंसर निकाल देंगे। बट कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिनके लिए आपको पढ़ना पड़ता है। जैसे यहाँ पे आप देखते हैं, पाइथागोरस प्रमेय को सिखाने के लिए एक शिक्षक ने एक सीट सबको बांटी जिस पर समकोण वाले चार त्रिभुज को खींचा गया और बच्चे को त्रिभुज की भुजाओं के बीच संबंध खोजने को कहा गया। तो इसमें टीचर ने कौन सा मतलब जो टीचिंग का जो एक तरीका होता है, टीचिंग का जो एक तरीका होता है, उस तरीके को, कौन से तरीके को टीचर ने अपनाया है। तो यहाँ पे देखिए चार दिख रही हैं आपको, निगमन विधि लगाया, व्याख्यान विधि लगाया, प्रयोगशाला विधि लगाया, आगमन विधि लगाया। तो ये विधि जो होती हैं, ये मेथड आपको पता होंगी, तभी आप करेक्ट आंसर दे पाओगे। तो don't worry, इन सबको मैं अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है विधि वाले, प्रयोगशाला विधि, आगमन विधि, क्योंकि एज अ टीचर आपको सारी विधि मालूम होनी चाहिए कि हम बच्चे के लिए कौन सी विधि लगाएं, कौन सी विधि टीचर के लिए सबसे परफेक्ट होती है, कौन सी विधि बच्चों के लिए सबसे बेहतर होती है, ठीक है, और कौन इन सब विधियों का, कौन सी विधियों का ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो ये सब चीज़ें मैं डिटेल में बताऊंगा, इसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो फंडा नंबर वन कि जैसे ही ये लेक्चर फिनिश होगा, ठीक है, जैसे ही ये लेक्चर फिनिश होगा, आपको तुरंत एक पेपर चाहे गूगल से निकाल करके, चाहे आपके पास जो बुक पड़ी है उससे मैथ का, यानी कि जो आपका MATH PEDAGOGY है उसका क्वेश्चन तुरंत आपको बैठ करके करना ही करना है किसी भी हालत में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। और मेरे पीडीएफ तुरंत बैठ करके पढ़ना है, ठीक है, और आपका खुद का नोट्स तुरंत रेडी करना है, और जो प्रॉब्लम होगी आप तुरंत मुझसे पूछिए, ठीक है। तो वेल, चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग सीखेंगे सबसे इम्पोर्टेंट वही चीज़ सीखेंगे कि जो टीचिंग ऑफ मेथड होते हैं, यानी मेथड ऑफ टीचिंग जो होते हैं, जितने भी पढ़ाने की विधियाँ जो होती हैं, ठीक है, वो सारी विधियों का डिस्कस करेंगे, ठीक है। जितनी भी विधियाँ हैं कि आप टीचर अगर बनते हो तो कौन सी विधि से आप पढ़ाओगे बच्चों को, तो ये विधि आपको जानना ज़रूरी है। तो पहले मैं बेसिकली दो विधि के बारे में बताऊंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला एक विधि होती है आगमन विधि, ठीक, आगमन विधि। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है, बिल्कुल ध्यान से पढ़िए। और दूसरा जस्ट होता है एक निगमन विधि, निगमन विधि।
इन दोनों विधियों के बारे में बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, मैं सारी बात बता रहा हूँ और इसकी जितनी बातें हैं आपके माइंड में होनी चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन पक्का बनते हैं। तो पहले आगमन विधि की बात करता हूँ मैं। जो आगमन विधि होती है और निगमन विधि, ये आगमन विधि पहले इस पर स्टार लगा लीजिए कि ये एक टीचर यूज़ करता है, ठीक है। ये पढ़ाने की सबसे उत्तम, मतलब सबसे बेस्ट विधि होती है पढ़ाने के लिए बच्चों को, बेस्ट विधि, पढ़ाने की बेस्ट विधि यही होती है। जब भी पढ़ाने की बात की जाएगी तो बच्चों को अगर इस विधि से पढ़ाया जाए तो वो मास्टर हो जाएंगे, बच्चों को बहुत नॉलेज हो जाती है। निगमन विधि, ठीक है, ये तो पढ़ाने की विधि है, ये पढ़ने की विधि है, पढ़ने की बेस्ट विधि, ठीक है, ये बच्चों के लिए है। मतलब कहने का सेंस, आगमन विधि टीचर यूज़ कर सकता है और ये बच्चा यूज़ कर सकता है निगमन विधि। और क्या खास बात हो सकती है, आगमन विधि जो होती है ये कैसे शुरू की जाती है। देखो टीचर सबसे पहले क्या कराता है आगमन विधि में कि सबसे पहले वो एग्जाम्पल से शुरू करता है, ठीक। पहले क्या करता है, एग्जाम्पल, ठीक, कई एग्जाम्पल कराता है तो बच्चे के माइंड में समझ में आने लगता है कि हाँ इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो मैं कर लूँगा, ठीक। एग्जाम्पल कराने के बाद टीचर कहाँ पहुँचता है, एक्सरसाइज पे। तब तक बच्चा, बच्चे का माइंड डेवलप हो चुका होता है और एक्सरसाइज के क्वेश्चन कर सकता है। ऐसा क्या होता था मोस्टली पहले ज़माने में, ये आगमन विधि रेखा गणित में यूज की जाती थी। रेखा गणित में इसका बहुत ज़्यादा यूज था। क्लियर है। और निगमन विधि में क्या होता है कि टीचर डायरेक्ट फार्मूला बता देता है, सीधा फार्मूला, और बच्चे फार्मूला रट्टू मार रट्टा मार देते हैं और फार्मूला याद करने के बाद सीधा क्वेश्चन कर डालते हैं, ठीक है। सीधा क्वेश्चन पे यानी एक्सरसाइज पे अटैक करके क्वेश्चन कर लेते हैं। तो बच्चों को ये बहुत आसान लगता है कि फार्मूला याद किया और क्वेश्चन उड़ा दिया। तो ये बच्चों की पढ़ने की सबसे बेस्ट विधि होती है, आसान होती है, और ये टीचर के लिए बेस्ट विधि होती है। पर टीचर क्या होते हैं, देखो अब ये चीज़ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये पढ़ाने की बेस्ट विधि तो है, पर टीचर इसको यूज़ नहीं करता है। ये जो विधि आपके सामने नज़र आ रही है आगमन विधि, इसको टीचर यूज नहीं करता है। इसमें टीचर अक्रिय हो जाते हैं। अक्रिय मतलब कि एक्टिव नहीं रहते हैं, बोरियत होने लगती है उनको। जबकि सेकंड वाली विधि जो निगमन विधि है, इसमें टीचर बिल्कुल एक्टिव रहता है, क्योंकि क्या करना है उसको, सिर्फ फार्मूला बता दो, बैठा हुआ है, तो टीचर एक्टिव रहता है। और एक चीज़ सुनो, ये जो आगमन विधि होती है इसमें बहुत टाइम लगता है, यानी कि बहुत धीरे धीरे काम बढ़ता है। और ये जो होता है निगमन विधि, इसमें टाइम बहुत कम लगता है, कम टाइम। ये सारी बात समझ में आ रही है? आगे मैं बढ़ा रहा हूँ, यहाँ तक आप नोट कर लीजिए। और देखो खास बात क्या हो सकती है, फिर से हम सब वही हेडिंग डालेंगे, आगमन विधि और निगमन विधि।
बिल्कुल इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या हो सकता है, जो आगमन विधि होती है इसमें बच्चा जो होता है कुछ नए नियमों का खोज करता है, मतलब ये पढ़ते पढ़ते उसके माइंड में जनरेट होता है कुछ नया कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो बच्चे के अंदर एक नया कॉन्सेप्ट जनरेट हो सकता है, वो नई चीज़ ढूंढना शुरू कर देता है। बट इसमें कोई नया कॉन्सेप्ट जनरेट नहीं होता है, क्योंकि वो बस केवल फार्मूला रटेगा और फार्मूले पे ही क्वेश्चन लगाएगा। यानी बच्चे के अंदर आत्मनिर्भरता नहीं आएगी निगमन विधि में। अगर ना आत्मनिर्भरता चाहिए कि बच्चा खुद पे डिपेंड हो जाए और उसके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाए, आत्मविश्वास भी आ जाए कि मैं कोई भी क्वेश्चन उड़ा सकता हूँ, कोई भी क्वेश्चन मैथ का कर सकता हूँ, तो आत्मविश्वास, आत्मनिर्भरता के लिए बच्चों को कौन सी विधि से पढ़ाना चाहिए? आगमन विधि से। निगमन विधि से उसके अंदर आत्मनिर्भरता और आत्मविश्वास कभी नहीं आ सकता, ठीक। ये पॉइंट हो गया। ये सारे पॉइंट आपको बिल्कुल ध्यान से देखना होगा, समझना होगा, ठीक है। और देखिए, जब, जब बच्चा आगमन विधि यूज़ करता है, ठीक है, तो उसका सब्जेक्ट जो होता है वो बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है, ठीक है, इंटरेस्टिंग हो जाता है। वहीं अगर मैं निगमन विधि की बात करूँ तो निगमन विधि से इंटरेस्टिंग तो होता है, बट उतना ज़्यादा वो आगे चल के फंस जाएगा, उसको पूरी तरह से नॉलेज नहीं होती। अब हम खास बात करते हैं कि यहाँ पे मेरिट और डीमेरिट की बात करते हैं कि अगर आगमन विधि और निगमन विधि में खास क्या है और क्या चीज़ इसमें गड़बड़ हो सकती है अगर इस मेथड से पढ़ाया जाए तो। तो देखिए, पहला चीज़ आगमन के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आगमन विधि अगर टीचर यूज़ करता है तो इसमें बहुत टाइम लगेगा, अधिक समय लगता है, ठीक है। सेकंड केस, ये जो होता है इसमें ज्ञान बहुत धीरे धीरे बच्चे को होता है, ज्ञान बहुत धीरे धीरे होता है, क्योंकि इसमें क्या करते हैं कि बेसिकली पहले आपको रूल पढ़ाया जाएगा, कॉन्सेप्ट पढ़ाए जाएंगे, फिर धीरे धीरे फिर आगे प्रोसेस बढ़ाया जाएगा, फिर आपका एक्सरसाइज आएगा, तो बहुत टाइम लगता है। और निगमन में डायरेक्ट फार्मूला होता था, वो तो आप समझ ही चुके हो, ठीक। तो ज्ञान धीरे धीरे बढ़ता है। आगमन विधि से अगर टीचर ने पढ़ाया तो सिलेबस कभी पूरा नहीं हो सकता, सिलेबस पूरा नहीं हो सकता। इसमें सिलेबस पूरा हो जाएगा, आसानी से पूरा हो जाएगा, ठीक। ये सारी बात हो गई। और आगमन विधि का यूज़ करके सारा सब्जेक्ट यानी जितने और सारे सब्जेक्ट होते हैं उनको नहीं पढ़ाया जा सकता, केवल मैथ पढ़ाई जा सकती है, ठीक, सारा सब्जेक्ट नहीं पढ़ाया जा सकता। तो ये सारी बातें हो गई आगमन और निगमन के बारे में, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, लेकिन अभी और क्लियर अगर मैं करा दूं यहाँ पे तो आप ये समझिए कि ये कैसे क्या हो। निगमन विधि को लेकर के कुछ बातें और हैं तो मैं निगमन को और थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं, क्योंकि आगमन की तो सारी बातें हो गई हैं, पर निगमन विधि के बारे में और जान लें। देखिए निगमन विधि क्या होता है, इसके दोष क्या हैं, यानी इसकी प्रॉब्लम क्या है, पहले ये जानना जरूरी है। देखो दोष ये है कि बच्चे के अंदर रट्टू यानी कि रटने की प्रवृत्ति आ जाती है, रट्टा मारने लगते हैं, वो फार्मूला रटे और क्वेश्चन करने लगे।
और इनका ज्ञान जो होता है इसमें परफेक्ट नहीं होता है, यानी ज्ञान इनका अधूरा रहता है, क्योंकि ये कुछ नहीं जानते कि फार्मूला कहाँ से आया, बस फार्मूला यूज़ करना शुरू कर देते हैं, तो ज्ञान यहाँ पे अधूरा रहता है। दो इसके दोष हो गए, ठीक है। और तीसरा ये होता है कि छात्र जो होते हैं पूरी तरह से नियमों का, सिद्धांतों का उपयोग नहीं कर सकता, यानी कि उसको उसके अंदर प्रिंसिपल, रूल, इन सब की नॉलेज बिल्कुल भी नहीं होती है। ये तो इसके हो गए डिफेक्ट, यानी ये दोष पढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक है। अच्छा, फ़ायदा क्या हो सकता है इससे? लाभ अगर देखा जाए तो लाभ ये होगा कि बच्चे के अंदर क्या होता है, याद करने की क्षमता बहुत बढ़ जाती है। याद करने की क्षमता मीन्स क्या है कि वो जैसे फार्मूला रटेगा तो उसका दिमाग तेज होगा। पॉइंट नंबर सेकंड, याद करने की क्षमता बढ़ी। और टीचर जो होता है ज़्यादा इसको यूज़ करता है, ये निगमन विधि जो है टीचर यूज़ करते हैं आज के ज़माने में ज़्यादा, क्योंकि वो टाइम बचाना चाहते हैं, ज़्यादा यूज़ करता है कौन? टीचर, ठीक। और ये क्या होता है कि बड़े बच्चों के लिए ही बेटर है, छोटे बच्चे इसको यूज़ नहीं करते हैं, ठीक, ये होता है। तो ये सारी बातें हो गई आपके निगमन विधि से। तो निगमन विधि और आगमन विधि से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से यहाँ, जैसे यहाँ देखिए बात की गई है फार्मूले की, आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई। अब ये फार्मूले की बात की, फार्मूला दे दिया गया और बच्चों को क्वेश्चन लगाने को कह दिया गया। ये कौन सी विधि है? निगमन विधि, ठीक है। तो निगमन विधि आप देख चुके हो क्या है। अब देखिए दोनों में जो खास डिफरेंस हमने पढ़ा है यहाँ पे सारी डिटेल में दे रखी है कि आगमन विधि जो होती है, इस विधि में उदाहरण का ज़्यादा उपयोग किया जाता है। इस विधि में बस रूल बताकर कहानी शुरू कर देते हैं। ये मनो मनोवैज्ञानिक विधि है, ये अमनोवैज्ञानिक है, यानी इन बच्चे का इसमें आगमन विधि में साइंटिफिक तरीके से माइंड डेवलप होता है, लेकिन निगमन विधि में नहीं डेवलप होता है। इसका गति पढ़ाने का जो तरीका है धीरे धीरे, गति जो बहुत मंद होती है, जबकि इसकी तीव्र होती है, ये आप जान ही चुके हो। और क्या पॉइंट खास है यहाँ पे, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि कौन सी खास बातें हैं। हाँ, इस नियमों का निर्धारण, इससे नियमों का नियम बनते हैं, जबकि इसमें नियम को डायरेक्ट बता दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। ये छोटी कक्षा, छोटी कक्षा के बालकों के लिए फिट होता है और ये बड़ी कक्षा के लिए होता है, यानी निगमन वाला। इसमें आत्मनिर्भरता आती है, इसमें आत्मनिर्भरता नहीं आती है। इसमें बच्चे क्रियाशील, बालक क्रियाशील रहता है, इसमें शिक्षक क्रियाशील रहता है, मतलब कि इसमें बच्चा एक्टिव हो जाएगा और इसमें टीचर एक्टिव रहता है, ठीक। तो ये सारी बातें हम लोगों ने पढ़ ली और जान ली। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो थर्टीन वाला, कि आगमन जो होता है एक आरोही है, यानी आगे चढ़ने की विधि है, जबकि निगमन है डिसेंडिंग है, यानी बच्चे का जो फ्यूचर है वो गिरेगा इसमें, यानी वो वीक पड़ जाएगा आगे चल करके। आगमन विधि क्या है? उत्तम विधि है किसकी? अध्यापन यानी पढ़ाने की। निगमन अध्ययन की है, पढ़ने की उत्तम विधि है, ठीक है। ये सारी बातें हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दी हैं।
ठीक है, तो इसके अलावा जो और विधि हैं वो भी हमें देखना है। अब एक इंपॉर्टेंट विधि आ जाती है जिसको बोलते हैं विश्लेषण विधि। एक चीज़ ध्यान रखिए, विश्लेषण विधि ज़्यादातर रेखा गणित पे यूज होती है और ये क्या होता है कि इसमें पहले कोई चीज़ पता नहीं होती है। मतलब इसका पॉइंट क्या है कि अज्ञात से ज्ञात की ओर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, यानी फ्रॉम अननोन टू नोन की तरफ आगे बढ़ते हैं। पार्ट पार्ट वस्तु, वस्तु को भिन्न भिन्न छोटे छोटे टुकड़ों में रखना तथा समस्या का हल ढूंढना, यही इसका सिस्टम है विश्लेषण का। मतलब समझने के लिए जैसे यहाँ पे दे रखा है कि हमें इतनी चीज़ करनी होती है। प्रश्न में क्या दिया है वो आप नोट करेंगे पहला नंबर, फिर प्रश्न में क्या ज्ञात करना है वो नोट करेंगे आप सेकंड नंबर पे। कैसे ज्ञात करेंगे आपको थर्ड स्टेप पे लिखना होता है प्रूफ। तो ये जो बच्चे होते हैं, जो आपके रेखा गणित वाले बच्चे होते हैं वो पूरी तरह से इसको करते हैं कि ज्ञात है, वो पॉइंट लिखते हैं ऐसे, ज्ञात है यानी कि नोन, क्या चीज़ें पता है। उसके बाद क्या है, ज्ञात करना है, क्या ज्ञात करना है, तो ये सारे पॉइंट्स होते हैं। तो विश्लेषण विधि इस तरह से यूज़ की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे और डिटेल में जाएंगे तो ये देखिए पूरी कहानी यहाँ से स्टार्ट होती है कि जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है कि एक आयत जिसका क्षेत्रफल 1200 वर्ग मीटर है, यहाँ पे उसकी लंबाई 40 मीटर है, तो 50 पैसे प्रति मीटर तार की दर से चारों ओर तार लगवाने का खर्च बताओ। तो इसमें देखो क्या क्या चीज़ पता है। पहले हम देखेंगे प्रश्न में क्या दिया है, यानी कि क्षेत्रफल दे रखा है, लंबाई दे रखी है, पैसा दे रखा है। प्रश्न में ज्ञात क्या करना है, तार लगवाने का खर्च ज्ञात करना है। तार लगने का संपूर्ण खर्च कब ज्ञात करना है, कर सकते हैं जब संपूर्ण तार की लंबाई पता हो। तो ऐसे ही पॉइंट वाइज हम करते जाते हैं, जो जो पॉइंट्स होते हैं। तो ये विधि जो होती है एक तरह से विश्लेषण विधि कहलाती है। तो देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट ये नहीं है कि विश्लेषण विधि क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विश्लेषण विधि से लाभ क्या हो सकते हैं। तो देखो विश्लेषण विधि अगर यूज़ करता है इंसान तो ये सीखने की एक तार्किक और वैज्ञानिक विधि है, यानी कि एक साइंटिफिक विधि है, ये काफ़ी अच्छी विधि है। ये समस्त वैज्ञानिक खोज इसी इसी विधि से हुई है। जो वैज्ञानिक की जितनी भी खोज हुई है विश्लेषण विधि से ही हुई है। इस विधि में छात्र बहुत क्रियाशील रहते हैं क्योंकि इस विधि में क्या, क्यों, कैसे का उत्तर खोजते हैं, ठीक है। तो उनका कल्पना, चिंतन, तर्क, निर्णय, ये सब चीज़ें उनका बढ़ता है, विकास होता है इसमें, क्योंकि वो क्या करते हैं, पहले देखते हैं क्या है, कैसे है और क्यों है, ये तीन कॉन्सेप्ट लगा करके तब वो किसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो विशेष और इस विधि में क्या हो सकता है, ठीक है। तो इस विधि से कार्य करने से छात्रों में मौलिकता आती है, यानी थोड़ा सीनियरिटी आती है। इस विधि से सीखा सीखा हुआ ज्ञान बिल्कुल स्थायी और फिक्स होता है, परफेक्ट होता है, ठीक है। और देखो अब इसके प्रॉब्लम्स भी हैं भाई, जहाँ पॉजिटिव वहाँ नेगेटिव भी होता है, लॉस भी है। इस विधि का दोष ये है कि विश्लेषण स्वयं करना एक बहुत कठिन, खुद से तो बच्चा नहीं कर सकता टीचर के कराए बगैर। छोटे बच्चों के लिए तो बिल्कुल परफेक्ट नहीं है, बड़े बच्चों के लिए फिक्स है। इस विधि में समय और शक्ति दोनों अधिक लगते हैं भाई, समय भी चाहिए, माइंड भी बहुत तगड़ा होना चाहिए। इस विधि से गणित की संपूर्ण विषय वस्तु नहीं पढ़ाई जा सकती। इससे आपका गणित नहीं पूरा नहीं पढ़ाया जा सकता है, केवल रेखा गणित का पार्ट ही क्लियर किया जा सकता है या कुछ और पार्ट है जो क्लियर किए जा सकते हैं। सारी चीज़ अगर पढ़ाई जाएगी तो बहुत ज़्यादा माइंड एकदम से डिस्टर्ब हो जाएगा बच्चों का। अज्ञात से ज्ञात ज्ञात की ओर बढ़ते हैं, अतः ये हम एक तरह से अमनोवैज्ञानिक सब्जेक्ट हो जाता है। ये विधि हमें पूर्णता की ओर नहीं ले जाती है। किसी समस्या के हल के लिए विश्लेषण ही पर्याप्त नहीं होता है, बल्कि विश्लेषण तो वो समस्या का हल का मार्ग केवल, ये केवल रास्ता बनाता है और सॉल्व करना है तो सॉल्व करना अलग से हमें ढूंढना पड़ेगा, तो एक अपूर्ण विधि मानी जाती है। अगर अपूर्ण विधि की बात कही जाए तो वो विश्लेषण विधि ही है, ठीक है। ये एक लंबी प्रक्रिया है, इससे छात्रों में क्रियाशीलता और शीघ्रता नहीं बढ़ाई जा सकती। एक्टिव तो रहता है बच्चा, बट वो कभी एक्टिव उसको आगे और ज़्यादा एक्टिव बना नहीं सकते। बच्चा सीखना तो चाहता है, लेकिन धीरे धीरे वो पैसिव हो जाएगा आगे पढ़ेगा तो। ये चीज़ होती है, जिस बच्चे ने रेखा गणित पढ़ी हो वो बिल्कुल देखता होगा कि प्रूफ जब कराया जाता है कोई चीज़ तब उसको समझ में आ जाता है कि प्रूफ करो कि ये 90 डिग्री का एंगल है, तो वो सारी बात लिखता है, समझता है, तो उसमें ये विश्लेषण विधि की जाती है। हम्म। अगली विधि आती है संश्लेषण विधि, ठीक है, सिंथेटिकल विधि। तो ये विधि देखिए यहाँ साफ साफ लिखा है, विश्लेषण विधि की बिल्कुल उल्टी होती है, जस्ट उसी का विपरीत होता है। जैसे कि उसमें क्या था कि भिन्न भिन्न छोटे छोटे खंडों में तोड़ा जाता था, ये क्या है कैसे है, तो उसमें अज्ञात से ज्ञात की तरफ जाते थे, इसमें ज्ञात से अज्ञात की तरफ जाएंगे, यानी कुछ चीज़ें पता होंगी उसके जस्ट उल्ट, उल्टा जाएंगे। मीन्स यहाँ कहानी कुछ ऐसी रहेगी, समस्या के आधार पर ज्ञान प्राप्त करो पहले। समस्या का ज्ञान यानी कि कोई भी समस्या अपने आप में एक समस्या नहीं होती, उसका कोई आधार होता है, कोई उसमें कोई बात होगी तो वो समस्या बनती है। तो इस पद पर अध्यापक अध्यापक छात्रों को समस्या स्पष्ट करा, ज्ञान कराता है, ठीक है। ये विधि संश्लेषण विधि अंतिम पद है। यदि अध्यापक विश्लेषण के बाद संश्लेषण करता है तो वो समस्या हल छात्रों के सहयोग में सहयोग से करता है, अन्यथा वो स्वयं हल प्रस्तुत करता है। समस्या का हल मिलजुल के करते हैं, जैसे अब बच्चे नहीं कर पाते तो खुद से करता है, तो ये संश्लेषण विधि कहलाती है। अब संश्लेषण विधि से फ़ायदा क्या होगा भैया कि आप इस विधि से अगर पढ़ाओगे तो एक तरह से मनोवैज्ञानिक विधि है, इसमें समय और शक्ति दोनों बहुत कम लगते हैं, ठीक है। सोचने और विचारने की आवश्यकता नहीं पड़ती, इसलिए कमज़ोर छात्र भी इसमें ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। इस विधि में छात्र वास्तविक क्रियाएं करते हैं, रियल काम करते हैं, और ये विधियाँ सिस्टमेटिक होती है, ठीक है। इस विधि का कक्षा में महत्वपूर्ण स्थान होता है, प्रत्येक प्रकार के गणित के पाठ में इसका प्रयोग किया जाता है, हर चैप्टर में इसका, इस विधि का यूज़ किया जाता है। तो ये बात हो गई। अब इससे नुकसान क्या हो रहा है, इस विधि में क्रिया पदों हमारे पास कोई कारण नहीं होता है, तर्क के अभाव के कारण रटने का सहारा थोड़ा सा रट्टा मारना पड़ता है, तो थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। ये विधि रटने की क्रियाओं पर निर्भर रहने के कारण यदि किसी ज्ञान का विस्मरण अगर बच्चा भूल गया तो उससे फिर से खोजना पड़ेगा, फिर से रट्टा मारना पड़ेगा, तो एक थोड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। इस विधि में छात्र सोचने समझने के अवसर प्राप्त नहीं होते, अतः वे निष्क्रिय रहते हैं, तो सही मायने में सीखना सीखना नहीं हो पाता है। इस विधि में खोजे हुए ज्ञान को ही खोजा जा सकता है, अतः किसी नए ज्ञान का खोज नहीं हो सकता। तो ये इसके दोष हैं।
उसके बाद में देखिए इन दोनों का डिफरेंस लिखा हुआ है, सेम वही प्रोसेस, विश्लेषण विधि, संश्लेषण विधि, इन दोनों का डिफरेंस लिखा हुआ है जो आपने पूरा पढ़ा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि क्या क्या कहानी है, इसमें पूरा डिफरेंस पढ़ लीजिए और फिर से समझ लीजिए कि पूरी डिटेलिंग क्या है। फिर आ गई एक अगली विधि जो आपके सामने है, खोज विधि यानी अन्वेषण विधि। तो ये बहुत, ये भी इंपॉर्टेंट है, बट ये विज्ञान के क्षेत्र में यूज़ किया जाता है। जो विज्ञान के यानी साइंस के स्टूडेंट होते हैं उनको पढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है। ये साइंस के स्टूडेंट कोई चीज़ यूज़ करने के लिए क्या चीज़ करते हैं, और स्पेशली इसका नाम है खोजना। मैं खोजता हूँ, मतलब कि ये बच, जो बच्चा होता है वो एक तरह से ये विधि ऐसी है जहाँ तक संभव होता है कि बच्चा अपने आप में खोजकर्ता की तरह काम करने लगता है, वो कोई चीज़ खोजना चाहता है, ठीक है, खोजकर्ता हो जाता है। तो क्या करता है कि वो किसी चीज़ को खोजने के लिए कितने स्टेप्स उठाता है। पहला नंबर क्या करता है, जो वैज्ञानिक विधि होती है, अभी इसीलिए विज्ञान, जो विज्ञान का जो सिस्टम रहा है बिल्कुल इसी पे डिपेंड रहा है। तो इसमें क्या करता है, बच्चा किसी भी चीज़ को पहले उठाता है, ठीक है, समस्या देखता है, हल ढूँढने की कोशिश करता है, पहले उसको निरीक्षण करता है, समझता है और फिर उस पर निर्णय निकालता है, फिर उसे परीक्षण करता है। तो ये सारे स्टेप्स लेता है। तो ये हो गया। और इस फिर बाद में जो पहली विधि हम लोगों ने आगमन विधि पढ़ी थी उसका यूज़ करता है। तो ये भी बिल्कुल आगमन विधि जैसा ही है, सारी कहानी वही है, आगमन विधि का ही एक पार्ट समझ लीजिए इसको। तो ये हो गया। अब देखो इसमें खास बातें क्या है कि ये विधि के खास बात है और जो बेकार सी बातें हैं दोनों नोट करते हैं। पहले ये विधि वैज्ञानिक तथ्यों पर आधारित होती है, ठीक है, और मानसिक शक्तियों का विकास होता है, इससे माइंड डेवलप होता है, शारीरिक और मानसिक क्रियाओं का भी समन्वय होता है और उसके अंदर रिसर्च करने की क्षमता बढ़ती है, आत्मनिर्भरता भी बढ़ती है और गृह कार्य से मुक्ति। तो इसमें एक होमवर्क नहीं होता है, होमवर्क नहीं मिलता है, सारा काम उसी वक्त फिनिश हो जाता है। बच्चे को कोई टीचर कोई चीज़ देता है तो बच्चे को, बच्चे तुरंत रेडी हो जाते हैं कि हाँ सर हम ढूंढेंगे, इसका पता लगाएंगे ये चीज़ क्या होती है, ठीक है। तो ये खोज विधि होती है एक तरह से, है ना। खोज दोष क्या है, देखो छोटे बच्चे इसमें काम नहीं कर सकते, पहली बात भाई ऐसी कोई विधि होनी चाहिए जो सबके लिए परफेक्ट हो। छोटे बच्चे इसमें काम नहीं कर सकते, और जिनकी समान बुद्धि है, जो जिनकी बुद्धि कम है उनके लिए भी ये फेल है। और समूह शिक्षण के लिए भी प्रयुक्त नहीं है, भाई कोई सिंगल बच्चा ही इसको कर सकता है, सारे बच्चे इसको नहीं कर सकते, तो समूह में भी प्रॉब्लम है। और भाई क्लास में सारे बच्चे होंगे, समूह होता है, तो ये भी फ्लॉप हो गई। और सभी विषय, सभी विषय से नहीं पढ़ा सकते हो, तो समय शक्ति भी ज़्यादा, बहुत समय और टाइम पावर दोनों लगेगा इसमें, ठीक है। धीमी और लंबी प्रक्रिया है। तो ये इसके कुछ ड्राबैक हैं, कुछ नेगेटिव पॉइंट हैं। और लास्ट में एक विधि और आती है जो कि है प्रयोगशाला विधि, वही पढ़ लो। फिर आपका लास्ट मेथड जो है टीचिंग का वो है प्रयोगशाला विधि, लेबोरेटरी मेथड। और ये मेथड क्या होता है कि इंसान पहले प्रयोग करके सीखता है। जैसे कि पहले इंसान खाना नहीं खाता था, लेकिन बाद में खाना खाना स्टार्ट कर दिया, जैसे यहाँ लाइन लिखा हुआ है, खाना खा करके देख रहा है, फिर खाना खाते खाते कुछ दिन बाद चेक किया गया कि जो खा रहा था उसमें भी नुकसान हो रहा है, यानी कि लॉस हो रहा है, फिर उसको खाना बैन कर दिया गया। तो ये काफ़ी मतलब कि प्रयोग करके इसका परफेक्ट जो है आगे निकाला गया। मतलब इसमें तीन पॉइंट नज़र आती हैं, करके पहले सीखता है, फिर निरीक्षण करता है, फिर मूर्ति से अमूर्त की ओर बढ़ता है।
तो ये सारी बातें हैं। तो पहले यहाँ पे डायरेक्टली सीधा पहुँच जाते हैं, ज़्यादा कुछ बहस ना करते हुए सीधे यहाँ पहुँच जाओ पॉइंट पे, यानी कि इससे फ़ायदा क्या है। ये विधि अनुसंधान, ठीक है, यानी कि रिसर्च में काम करती है। ये विधि पदार्थों के लिए काम करती है, छात्र इसमें बहुत रुचि लेते हैं। ये विधि द्वारा गणित के प्रयोग आसानी से हो सकते हैं। गणित का जो एक्सपेरिमेंट होता है बिल्कुल प्यार से हो सकता है। इस विधि से छात्रों को तथ्यों सिद्धांतों का बिल्कुल स्पष्ट ज्ञान होता है, परफेक्ट ज्ञान होता है। यही सब बातें ध्यान रखनी है, किससे स्पष्ट ज्ञान होता है, किसमें टाइम लगता है, ये सब क्वेश्चन बना के पूछ लिया जाएगा। फ्लॉप चीज़ें क्या रही हैं, देखिए गणित के छात्रों को अनुसंधान काम करना आसान नहीं है। इसमें ये शिक्षण विधि शिक्षण की बहुत धीमी गति है, ठीक है, ये शिक्षण विधि बहुत ही धीमी है, ठीक है, पढ़ाने के लिए बहुत धीरे धीरे काम करना पड़ेगा। इस विधि में आर्थिक भार अधिक पड़ता है, यानी पैसा वैसा ज़्यादा खर्चा आएगा भैया, क्योंकि एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा आपको, सब सामान मंगाने पड़ेंगे। इस विधि में गणित संबंधी तर्क शक्ति का विकास नहीं हो सकता, जो गणित में बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो ये पांचों छयों जो छः विधि आपने देखी बहुत इंपॉर्टेंट थी, इनको आराम से बैठ करके समझ लीजिए। आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन फिक्स है कि आने वाला है, ठीक है। तो आप जानबूझ के गलती ना करें। अभी आपने पीछे भी देखा था कोई क्वेश्चन एक था वो, फिर से आप वीडियो को थोड़ा बैक ले जाके देखिए और आपका अपना करेक्ट करेक्ट आंसर ढूंढिए। तो देखिए फिर अगला है गणित में मौखिक और लिखित। अब देखो फिर से जैसे आ गया बात कि कोई टीचर है, अब मैं आगे बढ़ाता जा रहा हूँ क्योंकि मुझे कवर करना है, तो मैं कल इसको फिनिश करने वाला हूँ। तो आज मैं पूरा लगभग कवर करूँगा इसको, कुछ चीज़ें तो ज़्यादा से ज़्यादा कवर करने की कोशिश करूँगा। देखो गणित में ओरल यानी कि अगर कोई चीज़ लिखित या मौखिक बात की जाए तो उसमें क्या फ़र्क है। तो गणित में देखो जैसे प्लस प्लस माइनस गुणा भाग, प्लस माइनस गुणा भाग, ये चीज़ें।